हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? आज हम आपको बहुत बिल्कुल 101 बिल्कुल बेसिक से आपको बताएंगे कि वॉशिंग पाउडर में चीज़ें क्या-क्या पड़ती हैं। हम एक सीरीज़ लेके आ रहे हैं। मेरे से बहुत सारे लोगों ने कहा कि बेसिक बताइए वॉशिंग पाउडर का। बेसिक में मैं आपको हर चीज़ बेसिक से बताऊंगा। इसका वीडियो मैं एक बार लेकिन पहले भी बना चुका हूं, लेकिन मैं आज क्योंकि बहुत पुराना वीडियो हो गया, मैंने पिछले एक साल पहले बनाया था। आज मैं आपको बहुत बेसिक से बताऊंगा, पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा, बहुत काम का है। वॉशिंग पाउडर बिल्कुल बेसिक से कैसे बनाते हैं, अगर आपको सीखना है तो उसको एंड तक देखिएगा। अभी अभी हम सिर्फ आपको आज का जो वीडियो है इसमें हम आपको Acid Slurry को कैसे Neutralize करते हैं ये बताएंगे। ये पूरी सीरीज़ में लेके आऊँगा, ये सीरीज़ ध्यान से देखते रहिएगा, आप पूरी बेसिक सीख जाएंगे केमिस्ट्री। देखिए जो Acid Slurry होता है इसको हम लोग लैप्सा भी कहते हैं। इसका पूरा नाम होता है linear benzene alkylene benzene sulphonic acid. इसको शॉर्ट फॉर्म में लैप्सा भी बोला जाता है। ये आपका पेट्रोलियम से डिराइव होता है प्रोडक्ट, फिर ये सल्फ्यूरिक एसिड से रिएक्शन करा के इसको Acid Slurry बनाया जाता है। इसका केमिकल नेम लैप्सा है, लेकिन इसको लोग Acid Slurry के नाम से बेहतर तरीके से जानते हैं। इससे आपकी फोमिंग एंड क्लीनिंग दोनों का काम ये करता है और इसमें परसेंटेज वाइज ये बाजार में मिलता है। अलग-अलग लोगों के पास अलग-अलग परसेंटेज का मिलता है। कोई लोग 70 का भी बेचते हैं, 75, 80, 90, जैसा बाजार होगा जैसा मार्केट होगा वैसा मिलेगा। कानपुर में हम लोग इसको कोशिश करते हैं 89-90% का ही ये बनाया जाए और मिले भी सभी लोगों को। तो आप इसको कानपुर से खरीद सकते हैं या कहीं से भी आप खरीद सकते हैं, as per your choice, as per your demand. इसको दो तरीके से खरीदना चाहिए, एक तो रेट देख के भी खरीदना चाहिए, दूसरा इसके परसेंटेज को भी देख के खरीदना चाहिए। जो लोग ये जानना चाहते हैं कि इसकी परसेंटेज बिना लैब में दिए कैसे टेस्ट करते हैं, वो मुझे कमेंट कर सकते हैं या मैं डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दूंगा, मैं उनको बता दूंगा। ये वीडियो एंड तक देखिएगा, बहुत फ्रूटफुल है। ऐसे ही छोटी-छोटी टिप्स जो आपको कोई नहीं देगा, कभी नहीं पता चलेगी, कोई यूट्यूब पे नहीं देगा। बिना Slurry को कैसे चेक करना है ये भी मैं आपको बता दूंगा और कैसे इसको Neutralize करते हैं ये भी मैं आपको बता दूंगा। इसको Neutralize करने का पूरा तरीका, इसको हम लोग आज जो Neutralize करेंगे वो Caustic soda से Neutralize करेंगे। ये देखिए हमने एक Caustic soda का सोल्यूशन बना लिया है। इसमें caustic soda one is to one ratio में है। Caustic soda फ्लेक्स फॉर्म में होता है, चिप्स फॉर्म में होता है। अभी मैं आपको आगे दिखाऊंगा वीडियो में कैसा होता है। फिर इसमें नॉर्मल पानी मिलाया गया है। जब पानी मिलाते हैं तो ये देखिए गर्म हो जाता है ये, तो इसको थोड़ा सा देख के हाथ से दूर रख के, बॉडी से दूर रख के इसको मिलाना चाहिए। मैं इसका पूरा प्रोसेस बता दूंगा कैसे इसको मिलाते हैं। और सिर्फ इसका आपको Caustic Lye, इसको कहते हैं Caustic Lye, Caustic का सोल्यूशन एक आपको बना लेना है और इसी से हम लोग आज Slurry को Neutralize करेंगे। बहुत बेसिक चीज़ है, बहुत सारे लोग ये जानते हैं या जिनको नहीं पता ये वीडियो वो भी देखें और तरीका भी देख लें कि कैसे इसको Neutralize करते हैं।
लोग वॉशिंग पाउडर बना रहे हैं और Slurry को Neutralize कर रहे हैं, लेकिन कई लोगों को ये भी नहीं पता कि कितने Slurry को कितनी Caustic से Neutralize किया जाता है, Neutralize का एक्चुअली मतलब क्या है, इसके पीएच को कैसे टेस्ट किया जाता है। ये सारी चीज़ें मैं आपको आज बेसिक से बताऊंगा। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को ऐसे ही लाइक कर दीजिए, शेयर करिए दोस्तों से जिनको ज़रूरत है, जो लोग सीखना चाहते हैं, जो लोग जेन्युइन हैं, क्योंकि मैं बहुत रियल टाइम रियलिस्टिक वीडियोस बना रहा हूँ जिससे आपको सीखने को बहुत कुछ मिलेगा। एंड तक बने रहिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिए। आगे वीडियो में मैं आपको पूरा ये दिखाऊंगा कि कैसे इसको Neutralize करना है। ये देखिए हमने कांटे को ज़ीरो कर लिया है, आप ध्यान से देख सकते हैं। इसमें देखिए हम लोग ये Acid Slurry जो कि हमने ली है 90% की, और ये देखिए कितनी थिक, कितनी बढ़िया Acid Slurry है, गाढ़ी Acid Slurry है। इसको हम लोग लेंगे 12 ग्राम। 12 ग्राम इसलिए ले रहे हैं क्योंकि एज पर द फॉर्मुलेशन लोग लेते हैं, 12 ग्राम आसानी से Neutralize होगा। तो मैं आपको दिखा देता हूं क्योंकि थोड़ा ही समय ले रहा हूं इसमें। लगभग इसको हम लोग 12 ग्राम तौल लेंगे कांटे पे। ये देखिए लगभग हमने इसको 12 ग्राम ले लिया है Slurry को। और ये जो Slurry है ये 90% की है। और इसको Neutralize करने के लिए बहुत सिंपल प्रोसेस है, ध्यान से देखिएगा। ये Slurry भी एसिडिक इन नेचर होती है। इसकी जो पीएच है, ये देखिए एक पीएच स्ट्रिप आती है, इसमें पीएच इंडिकेशन होते हैं, अलग-अलग पीएच इंडिकेशन से आपको पता चल जाएगा इसकी पीएच वैल्यू कितनी है। हम लोग देखिए छोटी सी ये स्ट्रिप फाड़ लेंगे, कहीं से भी आप ले लीजिए इसको, और ये बाजार में भी मिल जाती है स्ट्रिप, आप हमसे भी ऑर्डर कर सकते हैं। और ये देखिएगा इससे हम लोग क्या करेंगे, Slurry में डाल के इसको चेक करेंगे। देखिए ऐसे Slurry में इसको डाल के हमने चेक किया तो इसका जो कलर आ गया है ये देखिए पिंक है। तो जो इसका कलर पिंक होने की वजह से ये एसिडिक इन नेचर है, इसकी पीएच 1 के आसपास है, तो ये एसिडिक होती है। इसको Neutralize करके इसकी पीएच वैल्यू हमको ग्रीन करनी है, 7 के पास लेके आना है। तो इसके लिए हमने क्या अरेंजमेंट किया है, ये देखिए ये Caustic soda होता है, ये बिल्कुल फ्लेक्स फॉर्म में होता है। इसकी पीएच 14 होती है, सबसे ज्यादा होती है Caustic की। इसको पहले पानी में Neutralize कर लिया है, और Neutralize करने का बेस्ट तरीका ये है कि Caustic soda के जो चिप्स हैं ये पानी में डाल देने हैं और धीरे-धीरे करके इसमें पानी डालना है और one is to one ratio में लेना है। जितना आप Caustic लेंगे उतना ही पानी लेना है। 1 किलो Caustic को 1 किलो पानी में घोल लिया है, ये वन इस टू वन रेशियो में हमने इसको घोल लिया है और इसका एक हमने सोल्यूशन बना लिया, इसको कहते हैं Caustic Lye. और ये इसको हमने ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था। आप देखिए ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो गया है, ठंडा हो गया है। और ये देखिए हमने इसमें Slurry ले ली है 12 ग्राम, ज्यादा नहीं ली है, 12 ग्राम ले ली है। इसमें हम लोग सिर्फ मिलाएंगे 4 ग्राम इसको Neutralize करने के लिए। उसके बाद इसकी पीएच को चेक करेंगे और इसको बस धीरे धीरे आप करके इसको आप इसमें ऐसे मिला लीजिए।
लगभग चार ग्राम डालने के बाद इसको आपको चलाना है। लगभग चार ग्राम डाल के देखिए इस पर हम इसको इस तरीके से चलाएँगे इसको Neutralize करने के लिए। और जब स्लरी Neutralize हो जाएगी तो देखिए ये जेल फॉर्म में ऐसे बनने लग जाएगी। इस पूरे सोल्यूशन को आप वॉशिंग पाउडर में यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए ये जो इसका जो पीएच होगा वो आप देखेंगे फोर के आसपास सेवन के आसपास आ जाएगा। और इसके, इसको Neutralize करने का प्रोसेस इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इसी से आप लिक्विड सोप भी बना सकते हो, इसी से आप वॉशिंग पाउडर भी बना सकते हो। एसिडिक जो स्लरी होती है, हमको वॉशिंग पाउडर का जो पीएच वैल्यू रखना होता है वो आपको 10 9 से 10 के आसपास रखना होता है। और liquid detergent या कुछ भी हम लोग hand wash भी बनाते हैं, Dishwash भी बनाते हैं, सबका पीएच 6 से 7 के आसपास रखना होता है। तो ये देखिए बहुत आसानी से बिल्कुल Neutralize हो जाएगी इस तरीके से। सिर्फ इसमें आपको दो आइटम डालने हैं। आपको बस दो बातों का ध्यान रखना है कि इसको आप अपने हाथ से ना छुएं, क्योंकि मैं छोटे उसमें कर रहा हूं तो इसलिए हाथ से कर रहा हूं ताकि मेरे हाथ में अभी लग नहीं रहा है। लेकिन अगर आप बड़े उसमें करेंगे तो एक मास्क पहन लें सेफ्टी के लिए और हाथ में ग्लव्स पहन लें ताकि आपके हाथ में स्लरी और कास्टिक दोनों का सोल्यूशन ना लगे, क्योंकि अगर आपके हाथ में स्लरी और कास्टिक दोनों लगेगा तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। अगर गलती से लग भी जाता है तो आप तुरंत इसको पानी से धोएं और नारियल के तेल लगा लें ताकि आपके हाथ में जलन ना हो। ये देखिए ये जो हमने पेस्ट बना लिया था, देखिए ये बिल्कुल वाइट कलर का ऐसा पेस्ट बन जाएगा जब इसमें कास्टिक पड़ेगी स्लरी के साथ। और आप देखिए इस पूरे पेस्ट को आपको उसको इसका पीएच चेक करना होगा, ये न्यूट्रल हो गया है। ऐसा अगर वाइट कलर का हो जाएगा तो देखिए न्यूट्रल हो जाएगा। अब आप इसको अपने liquid detergent या detergent powder में पेस्ट को यूज़ करेंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा, इसमें अच्छी फोमिंग रहेगी, अच्छी क्लीनिंग रहेगी। इसमें फिर आप अपना ए ओ एस एस एल एस भी मिला सकते हैं और इसके बाद इसको आप detergent powder या इसको आप किसी भी detergent केक में भी यूज़ कर सकते हैं, या आप इसको liquid detergent, hand wash, dish wash, इससे आप कुछ भी बना सकते हैं। तो ये सब चीज़ों के लिए काम आएगा। ये एक अल्टीमेट पेस्ट बन गया है। और ये देखिए इसको हम लोग थोड़ा सा इसमें ले रहे हैं पेट्री डिश में और हल्का सा इसमें देखिए नॉर्मल पानी डाल रहे हैं। इसलिए हम लोग इसको डाल रहे हैं क्योंकि इसका हमको पीएच सोल्यूशन हमको चेक करना है, इसकी पीएच वैल्यू चेक करनी है। हम लोग इसको देखिए पानी में ऐसे घोल लेंगे इस तरीके से, सिंपल वे में इसको चेक करने के लिए इसकी पीएच वैल्यू को। और इसमें इसकी पीएच वैल्यू अब न्यूट्रल हो गई होगी तो इसको हम लोग थोड़ा सा सोल्यूशन फॉर्म में बना लेंगे ताकि ठीक से इंडिकेशन आए। और इसमें काफ़ी अच्छी फोमिंग भी है, क्लीनिंग भी होगी। इससे आप अपना वॉशिंग पाउडर, केक जो भी आपको बनाना है आप आराम से बना सकते हैं। इसको देखिए थोड़ा सा हम लोग डाइल्यूट कर लेते हैं, हल्का सा डाइल्यूट करने के साथ साथ इस पर हम लोग पीएच स्ट्रिप से इसको चेक करेंगे। अब देखिए हम लोग ये पीएच स्ट्रिप है, इससे इसको अब हम लोग चेक करेंगे तो देखिए इसकी पीएच ग्रीनर साइड में आ जाएगी। ये देखिए न्यूट्रल हो गई है, तो देखिए इसकी पीएच ग्रीन साइड में आने लग गई है। तो न्यूट्रल होने का मतलब हो जाता है कि ये पिंक से ग्रीन हो गई है स्ट्रिप। तो आप इस तरीके से इसको बना के और इसको चेक कर सकते हैं। और इसमें देखिए फोमिंग भी है और इसमें देखिए क्लीनिंग भी है। मैं थोड़ा सा पेस्ट पानी में डाल के आपको दिखाता हूँ। ये देखिए नॉर्मल पानी है, मैं इसमें पेस्ट पानी में आपको थोड़ा सा डाल के दिखाता हूँ। ये देखिए मैं थोड़ा सा पेस्ट पानी में बस डाल रहा हूँ और ये आपको अभी फोमिंग भी देगा और आपको ये क्लीनिंग भी देगा, क्योंकि इसमें कास्टिक भी पड़ी है और इसमें स्लरी भी है। ये दोनों ही चीज़ आपको हमारे यहाँ से भी मिल जाएगी और आप बाज़ार से कहीं से भी ले सकते हैं। पॉज करो। देखिए इसमें हमने स्लरी को और कास्टिक के पेस्ट को डाल दिया है। अब इसमें मैं आपको फोमिंग दिखाता हूँ। इसमें देखिए कितनी बेहतरीन फोमिंग है, इसमें कितनी बेहतरीन इसमें क्लीनिंग भी है। ये कंप्लीट आपका liquid detergent का पेस्ट बन गया है। इससे आप liquid detergent बना सकते हैं। और ये देखिए कितनी ज़्यादा फोमिंग आ रही है। तो ये बहुत ही बढ़िया सोल्यूशन बन जाता है जब इसमें कास्टिक को Neutralize करके स्लरी के साथ करते हैं। इसमें आप बाद में और भी आइटम मिला सकते हैं अपने साथ, इसको आप अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। तो एक ये सिंपल से टैक्टिक्स थी, सिंपल सा प्रोसेस था। मैं बिल्कुल बेसिक केमिस्ट्री आपको बता रहा हूँ कि इसको कैसे बनाना है। और ये जो प्रोडक्ट है ये आपको आराम से सब जगह मिल जाएगा, हर जगह अवेलेबल है। ये कानपुर में मेरे यहाँ भी मिल जाएगा। हमारे पास और भी बेहतरीन टेक्निक्स हैं जिससे हम लोग वॉशिंग पाउडर अच्छी क्वालिटी का बना सकते हैं, सस्ते में बना सकते हैं। और हमारे पास स्लरी के सब्स्टिट्यूट भी हैं, सोडे के भी सब्स्टिट्यूट हैं और कास्टिक के भी सब्स्टिट्यूट हैं और बहुत सारे ऐसे आइटम्स हैं जिससे आप वॉशिंग पाउडर और कम प्राइस में भी बना सकते हैं। लेकिन ये बिल्कुल बेसिक था, ये सभी लोग इस तरीके से बनाते हैं, सभी लोग इस तरीके से यूज़ करते हैं। ये जो सोल्यूशन बन जाता है, ये जो पेस्ट बन जाता है, ये बहुत ही हाई क्वालिटी का होता है। और इसमें देखिए फोमिंग भी काफ़ी अच्छी होती है, आप ये देख सकते हैं। और इसमें प्योर चीज़ें हैं, इसमें अभी सिर्फ स्लरी है और इसमें कास्टिक है। ये आपका फोमिंग सफाई दोनों करेगा। बाकी अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए बेसिक केमिस्ट्री की तो आप हमसे कॉल कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं नंबर दे दूंगा। कंपनी है HITRAN Industries, कानपुर में बेस्ड है। हम लोग hand wash, phenyl, toilet cleaner, washing powder, dish wash, liquid detergent, इन सब की ट्रेनिंग करते हैं। हमारी अभी बहुत जल्द एक ट्रेनिंग सेमिनार भी होने वाला है। और एक हमारा फॉर्मुलेशन फीस एट हंड्रेड रुपीज़ की, आप हमसे वन ईयर के लिए कंपनी के मेंबर बन सकते हैं। मेंबर बनने का फ़ायदा आपको ये मिलेगा, फॉर वन ईयर आपको सारे फॉर्मुलेशंस, अच्छी टेक्निक्स, अच्छे क्लीनिंग रेंज के हिसाब से सब चीज़ें आपको मिलेंगी। मैं आपको एक मेंबरशिप का कार्ड दे दूंगा जब आप मेंबरशिप लेंगे एट हंड्रेड रुपीज़ की, और मेंबरशिप वन ईयर के लिए वैलिड होगी। फॉर्मुलेशन आपको वन ईयर तक मिलते रहेंगे, आपको कंसल्टेंसी हमसे वन ईयर तक मिलती रहेगी और आपको पूरी जानकारी मैं हमेशा दूंगा। आप कभी हमारे यहाँ आएंगे तो आप हमारे यहाँ लैब लगी है, आप लैब लेवल पे भी चीज़ों को देख सकते हैं, अपने हिसाब से कस्टमाइज फॉर्मुलेशन सेट करा सकते हैं। आपको झाग सफाई का कोई समस्या आ रहा है तो हमसे कांटेक्ट करिए, मैं उसको दूर कर दूंगा। मेरा नाम ऋषभ है, मैं डेली ऐसी वीडियोस बनाता हूँ। HITRAN Industries हमारी कंपनी का नाम है, कानपुर में है। हमसे आप जुड़ सकते हैं। Thank you for watching this complete video. Have a good day.